नमस्कार, मैं Vipul Singh, आप सभी का हमारे इस YouTube channel BHU Study Capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, BHU Entrance Exam 2020 जैसे जैसे जिसका पेपर होता जा रहा है, जैसे जैसे जिसका पेपर समाप्त होता जा रहा है, लगातार क्वेरीज आनी शुरू हो गई है कि सर आंसर की कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, इसके साथ साथ काउंसलिंग और एडमिशन प्रोसेस कब होंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में अपडेट करूंगा। लेकिन उससे पहले जो अभी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि BHU Study Capital आपको लगातार BHU से रिलेटेड सूचनाएं, जानकारियाँ और अपडेट समय पर और सही जानकारियाँ आप तक पहुँचाता है। सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना क्यों जरूरी है? क्योंकि हम लोग लगातार आपके काउंसलिंग से लेकर के आपके एडमिशन तक आपके साथ बने रहेंगे और जो भी सहायता हमसे हो सकेगी आपके काउंसलिंग में, आपके एडमिशन में कोई भी चीज़ आपको नहीं समझ में आती है तो मैं चैनल के माध्यम से भी अपडेट करूंगा। इसके साथ साथ आपको सारी चीज़ें, अगर जो भी BHU में जो प्रक्रियाएं होंगी उसमें आप, हमारी BHU Study Capital की टीम रहेगी और आपकी पूरी सहायता करेगी। जब पूरी खबर ये मैं पढ़ करके आपको सुनाता हूँ, उसमें आपके मन में जो भी कंफ्यूजन है, आंसर की, रिजल्ट, काउंसलिंग प्रोसेस, एडमिशन, सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो जाएंगी। BHU में दाखिले के लिए अक्टूबर में काउंसलिंग कराने की तैयारी। BHU में स्नातक और परास्नातक में दाखिले के लिए चल रही प्रवेश परीक्षा के साथ ही अब काउंसलिंग की तैयारी भी शुरू हो गई है। सितंबर के दूसरे सप्ताह तक कोई फैसला हो सकता है, यानी जब दूसरे चरण की परीक्षा समाप्त होगी तो उसी के आसपास आपके काउंसलिंग से रिलेटेड कोई फैसला आएगा। जैसे ही कोई उस पर फैसला आता है मैं तुरंत आपको अपडेट करूंगा। BHU में दाखिले के लिए इस बार देश भर के सवा पाँच लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। स्नातक और परास्नातक के लिए 24 से 31 अगस्त तक पहले चरण की प्रवेश परीक्षा कराई जा रही है, जबकि दूसरे चरण की प्रवेश परीक्षा 9 सितंबर से 18 सितंबर के बीच होनी है। पहले चरण की परीक्षा की आंसर की सितंबर के पहले सप्ताह में जारी की जा सकती है, यानी जो पहले चरण की प्रवेश परीक्षा 31 अगस्त तक चल रही है उसका जो आंसर की है वो सितंबर के पहले सप्ताह में आ सकता है। उस पर, इस पर पूरी संभावना है। जैसे इस पर अपडेट आएगी इस पर भी मैं आपको तुरंत अपडेट करूंगा। सूत्रों के मुताबिक सितंबर महीने के अंतिम सप्ताह तक विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा का परिणाम जारी हो सकता है। अब ये अपडेट बहुत ही ज़रूरी है आप सभी के लिए कि सितंबर के अंतिम सप्ताह तक आपका जो प्रवेश परीक्षा परिणाम है वो आ सकता है। अक्टूबर के पहले सप्ताह तक ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया की तैयारी है, यानी अक्टूबर से आपका जो एडमिशन प्रोसेस है, काउंसलिंग प्रोसेस है, वो शुरू हो जाएगा। काउंसलिंग कार्यक्रम और इससे जुड़ी व्यवस्थाओं को लेकर फैसला भी अभी दूसरे चरण की परीक्षा के बाद होने की संभावना है। यानी आप सभी का जो पहले चरण की परीक्षा है, मैं इसको ओवरव्यू आपको दे, रिव्यू दे देता हूँ पूरा। मैंने बताया क्या, पहले चरण की जो परीक्षा है उसका जो आंसर की है वो सितंबर के पहले सप्ताह तक आ सकता है। काउंसलिंग पर कोई फैसला आपके दूसरे चरण की परीक्षा के बाद आएगा। आपकी जो काउंसलिंग है, आपका जो रिजल्ट है वो सितंबर के अंतिम सप्ताह तक जारी किया जा सकता है सभी परीक्षाओं का। इसके साथ साथ अक्टूबर महीने से आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है वो शुरू होने वाली है। उस पर मैक्सिमम संभावनाएं हैं कि अक्टूबर से आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी और मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है कि आपकी जो काउंसलिंग होगी वो ऑनलाइन होगी, सारे प्रोसेस जो है ऑनलाइन अपनाए जाएंगे। लेकिन इस पर जैसे ही कोई अपडेट होगी मैं आपको समझाऊंगा, जो भी प्रक्रिया होगी। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि सर ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे होगी, क्या करना है, सारी चीज़ें मैं आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट करूंगा। बस चैनल के साथ आपको बना रहना है। फिलहाल ये BHU से रिलेटेड अपडेट है, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और फिलहाल कोई और अपडेट आएगी मैं तुरंत आपको इस चैनल के माध्यम से अपडेट करूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।